वीडियो का टाइटल आपने बिल्कुल सही पड़ा है हम 10 मिनिट के अंदर एक वेबसाइट बनाना सीखने वाले हैं देखो एक मेरा दोस्त है जिसने एक नया स्टाटप किया है विंटर क्लोधिंग का सर्दियों का मौसम चल रहा है अब उसने सारा बजट अपने स्टोर के उपर खर्च कर दिया अपने स्टॉक के उपर खर्च कर दिया लेकिन कस्टमर के लिए उसको एक वेबसाइट भी बनानी थी और जब वो डेवलपर के पास गया तो वहाँ पे उसको बहुत तरह के प्लांस दिखाएगे किसी ने 20,000 बताए किसी ने 50,000 बताए लेकिन इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं ऐसा तरीका जिससे अगर आपका कोई नया स्टार्ट अप है या आप वेबसाइट बनाने के बारे में सोच रहे हैं जो बहुत पॉपलर है और जिसका नाम है AI वेबसाइट बिल्डर और इसे बनाया होस्टिंग गरना है नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ से क्लिक करके आप जाईए तो इस पेज पे आप आजाएंगे यहाँ पे आप इसे ट्राइगर सकते हैं बिल्कुल फ्री में ट्राइगर लीजिए फिर उसके बाद जाके आप बना सकते हैं बीचे मैं इसके जो प्लान देखें है वो बहुत ही मिनमम प्लान है आप देखो कि 148 रुपे पर मंत में आप अपना वेबसाइट बना सकते हो यहाँ पे थ्री मंच का फ्री प्लान भी दिया है तो दोनों लिंक में आपको देदूँगा डिरेक्टली आप पहले डोमेन वेबसाइट का नाम होता है और होस्टिंग प्लान वो होता है जहाँ पे आप अपना कंटेंट रखते हो जो फोटो अपलोड करोगे जो टेक्स्ट अपलोड करोगे वीडियो डालोगे यह सारी च एक मिनिट की बात कर रहा हूं यह एक मिनिट की बात कर रहा है ठीक है चलो इसको ट्राइ करते हैं सो यहाँ पे हम स्टार्ट करेटिंग पर क्लिक करेंगे सिम्पल यहाँ पे आपको ब्रांड का नाम रिखना है तो मैं यहाँ पर PC स्किल लिख देता हूं या फिर और कोई ब्रांड आपको याद हो, आपका कोई नाम हो तो आप लिख सकते हो, आप देखो यहाँ पे आपको option दिखेगा website type का, चुंकि आप बनाने वाले हो एक online store, ठीक है e-commerce portal बनाने वाले हो, तो यहाँ पे आप इसको select कर लो, और इसके अलावा अगर आप portfolio या business showcase, जो भी बनाने वाले हो, वो option select कर लो, जिसे AI को पता चल जाएगा कि आप किस तरह का project तियार करने वाले हो, चाय पीते रहना बीच-बीच में बताता जा रहा हो आपको क्योंकि उतनी ही देर में website बन के तियार हो जाएगी, तो यहाँ पे मैं डाल दूँगा online store, और यहाँ पे description दे किस तरह से यह description आपको लिखनी है, तो मैं आप एक winter clothing description लिख देता हूँ, तो यहाँ पे मैंने clothing website के बारे में एक बहुत अच्छा सा description लिख दिया है, अगर आपको यह description लिखना नहीं आता है, तो आप chat GPT का इस्तिमाल कर सकते हो, यह video में मैंने बताया कि chat GPT और Google Bard का आप से यूज कर सकते हो, अपने इस तरह के project को बनाने के लिए, आपको website का नाम भी suggest करेगा, और आपको description भी suggest करेगा, बहुत सारी चीज़ें आपको पहले से ही बता देगा, marketing plan भी आपको पहले से समझा देगा, तो यहाँ पे आप description लिख सकते हो, आपको 700 word का कम सिकम description लिखन तो हम मुझकिल से आपको 10 से 15 सेगंड का वेट करना है, और मुझे लगता है कि शायद उससे भी गम क्यूंकि देखो यहाँ पे काम कितनी तेजी के साथ में चल रहा है, और देखिए आपकी जो website है वो ready हो गई है, और कुछ इस तरह का interface आपको यहाँ पे देखेगा, और जैसे कि मैंने वहाँ पे जो prompt लिखा था, एक website मुझे चाहिए थी, जिसमें वे इंटर कलेक्शन अपना लेके आने वाला था, या जो मेरा दोस्त था वो अपना startup करने वाला था, तो यहाँ पे complete website तेयार हो गई है, जैसे आप यह website तेयार करेंगे तो नीचे आपको style और pages जिसका option देखेगा, style पे click करते ही, आप अपने website का, यहीं पे live के दोरान ही font वगएरा ये सारी चीज़ा चेंज कर पाएंगे, एक single click के अंदर, अगर ये font नहीं अच्छा लग रहा, दूसरा कोई ले लिजे, यहाँ पे आप अपने website के जो color theme है, उनको change कर पाएंगे, एक यहाँ पे आपको shop का option दिख जाएगा, और यहाँ पे contact us का option दिख जाएगा, अब timer लगा गया आपने देखा होगा, यह website हमने कितनी दिर में बनाई, अब बात आती है कि भाई, हमने यह सब कुछ free में तो कर लिया, लेकिन अब इसको कैसे कितना खर्चा हमको बढ़ेगा, कैसे हमको लेनी है, तो यहाँ पे आपको full edit mode का option दिखेगा, अब यहाँ इसको edit नहीं कर सकते हैं, अपना नाम वगएरा या phone number वगएरा जहाँ पे नहीं आ रहे हैं, वो सारी चीदें आपको set करनी है, आपको अपना winter collection है, वो set करना है, अपने photo डालने है, जो price है वो set करन तो उसके लिए यहाँ पे full edit mode का option दिखता है, इस पे आप क्लिक करेंगे, तो यहाँ पे आपको select plan का option दिख जाएगा, इस पे जैसे आप क्लिक करेंगे, तो जैसे मैंने आपको बताया तक वही 149 वाला जो plan है, वो यहाँ पे आ जाएगा, या आपर सीधे link पे क्लिक करके यहाँ पे आप EI website builder पे जाके भी आप वो plan ले सकते हैं, तो यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे, तो देखो इनके starting में क्या plan दे रखा है, यहाँ पे 599 का एक plan है, एक महीने का, बारा महीने का है, जिसमें आपको 249 रुपे, यानि 239 रुपीज पे करने हैं, और 24 महीने क पे करने हैं, जैसे जैसे आप time period बढ़ाते जाएंगे, आपका महीने का जो चार्ज है, वो कम होता जाएगा, और तो यहाँ से जैसे 12 महीने वाला प्लान लेते हो, तो एक 700 रुपे कर डोमेन और फ्री मिलेगा यहाँ पे, तो suppose that कि हम यह 48 महीने वाला प्लान ले लेते हैं और जैसे हम नीचे जाएंगे, तो आप देखो कि 48 महीने, यानि कि 4 साल ले आपको 8,449 रुपे कर रहे हैं, ठीक है, अब यहाँ पे छोटा सा coupon code और लगा दो आप, यह लगा दो आप my big guide, ठीक है, और apply कर दो, तो यहाँ पे 10% का discount आपको और मिल जाएगा, यानि 4 साल का total बजट आपका बैठेगा, 7595 रुपे, अब एक और बहुत अच्छी चीज़ है, अगर आपके बाद GST है पहले से, तो आप यह 1188 रुपे, यानि 1188 रुपे, GST वापस भी ले सकते हो, यह GST बिल आपको मिल जाएगा, यहाँ पे यह सारे payment प्लान दे रखे हैं, किसी भी प payment प्लान पे जागे, लॉग इन कर लेता हूं, जैसे आप लॉग इन कर लोगे, तो आपको इस तरह से एक पूरा जो कस्टमाइजबल टेंपलेट है, वो दिख जाएगा, और यहाँ से आप अलग-अलग element अपनी website के अंदर add करा सकते हो, यहाँ से आप अपने online store को manage कर सकते हो, देखो यही बहुत सारे option दिए गए है, तो यहाँ से आप अपने online store को manage कर सकते हो, blog manage कर सकते हो, यह सारी चीज़े manage कर सकते हो, और अगर इसके आगे का part आपको चाहिए कि कैसे ही सारी चीज़े manage करनी है, तो नीचे comment करके मुझे बताओ, क्योंकि इस वीडियो के लिए झाल